हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study hundred math Anuj Kumar में। मैं उम्मीद करूंगा आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को राधे राधे। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो देखिए, ये टाइम एंड वर्क की नेक्स्ट क्लास। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है ए एक काम को चार घंटे में कर सकता है तथा बी और सी उसी कार्य को तीन घंटों में तथा ए और सी उसे दो घंटों में कर सकते हैं। तो बताइए बी अकेला उस कार्य को कितने समय में पूरा करेगा। तो कुछ भी नहीं करना आपको, क्या करना है, बिल्कुल पिछले वाले की तरह आराम से। देखो ए ए कितने में कर रहा है, ए चार घंटे में, और बी और सी, बी और सी कितने में कर रहे हैं, तीन घंटे में। बी प्लस सी कितने में कर रहे हैं, तीन घंटे में, तथा ए और सी उसे दो घंटे में। ए प्लस सी कितने में कर रहे हैं, दो घंटे में। तो देखेंगे क्या करेंगे, सबका एलसीएम लेंगे। एलसीएम, एलसीएम मैंने आपको बताया है क्या करना है कि जो सबसे बड़ी संख्या हो उसका मल्टीपल देखना है और उसका एक ऐसा मल्टीपल जो सबका मल्टीपल हो। देखो चार दूनी आठ, आठ तीन का मल्टीपल नहीं है तो आगे चलेंगे। चार तिया बारह, बारह देखो तीन का भी मल्टीपल है, तीन चौक बारह, और दो का भी मल्टीपल है, दो छक्के बारह, तो एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो देखो चार तिया बारह, तीन चौक बारह और दो छक्के बारह। ये क्या है, ये एक ही एफिशिएंसी है, ये बी और सी दोनों की एफिशिएंसी है, ये ए और सी की एफिशिएंसी है। उम्मीद करूंगा अब आप लोग एफिशिएंसी निकालना सीख गए होंगे। ओके, आगे देखते हैं। अब क्या करना है, पूछा क्या है उसने, पूछा है बी अकेला उसे कार्य को कितने समय में पूरा करेगा। बी अकेले का पूछा है तो बी अकेला, हमें बी अकेले की एफिशिएंसी चाहिए। बी अकेले की एफिशिएंसी तो है नहीं यहाँ पे, तो निकालेंगे। देखो कैसे निकालेंगे। ए की एफिशिएंसी पता है, ए की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है, एक ही लिखेंगे। ए की एफिशिएंसी कितनी हो गई? तीन। जब ए की तीन हो गई तो ए और सी दोनों की कितनी है? छः। ए और सी की कितनी है? छः। ए की तीन है तो सी की कितनी बची? जब ए की तीन है और ए और सी दोनों की छः है तो फिर सी की कितनी बची? सी की भी तीन बची, क्योंकि ए और सी को मिलाकर दोनों की कितनी है? छः। कितनी है दोनों को मिलाकर के? छः। तो अब देखो सी की पता चल गई। जब हमें सी की एफिशिएंसी पता चल गई तो देखो बी और सी, बी और सी दोनों की कितनी है? चार। हमें सी की एफिशिएंसी पता है कितनी है? तीन। सी की एफिशिएंसी तीन। और बी और सी दोनों की, बी और सी दोनों की चार है, तो बी की कितनी बची? बी की एक बचेगी। बी की एफिशिएंसी एक, बी की एफिशिएंसी एक है। जब हमें बी की एफिशिएंसी पता चल गई, उसके कार्य करने की क्षमता पता चल गई, तो हम उसका टाइम नहीं बता सकते, आराम से बता सकते हैं, क्योंकि जो एलसीएम होता है वो हमारा क्या है? टोटल वर्क है। तो क्षमता का, उसकी एफिशिएंसी का टोटल वर्क में भाग लगा देंगे, वही क्या होगा, उसका टाइम होगा। तो देखो बी अकेला, बी अकेला टोटल वर्क कितना है? बारह है, और बी की एफिशिएंसी कितनी है? एक। एक उसकी एफिशिएंसी भाग लगा देंगे एक का, तो उसका टाइम निकल के आ जाएगा कितना? बारह दिन। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ए, बी और सी एक काम को अकेले अकेले क्रम से दस दिन, बारह दिन और पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि वे एक साथ मिलकर काम करना शुरू करें तो काम करने में कितना समय लगेगा? वो उनकी अलग-अलग, अलग-अलग क्या दिया है, टाइम दिया है, और मिलकर के टाइम उनका पूछा है। तो देखेंगे क्या करना है। देखो इससे सरल कुछ हो नहीं सकता। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में है तो इस क्वेश्चन से सरल कोई भी क्वेश्चन हो नहीं सकता आपके लिए। तो देखो क्या करना है। ए का दे रखा है, ए का कितना टाइम है? दस, बी बारह दिन और सी का पंद्रह दिन। तो देखो क्या करेंगे, सबका एलसीएम लेंगे।
एलसीएम। फिर कह रहा हूँ एलसीएम बड़ी वाली संख्या का मल्टीपल देखेंगे तो मल्टीपल देखो पंद्रह दूनी तीस, तीस बारह का मल्टीपल है नहीं है, दस का तो है लेकिन बारह का नहीं है। एक ऐसी संख्या जो तीनों का मल्टीपल हो तो पंद्रह दूनी तीस, बारह का मल्टीपल नहीं है, पंद्रह तिया पैंतालीस, बारह का मल्टीपल नहीं है, पंद्रह चौका साठ, साठ आ गया। साठ क्या है, पंद्रह का भी मल्टीपल है, बारह का भी है और दस का भी। तो देखो दस छिक्के साठ, बारह पंजे साठ और पंद्रह चौका साठ, सॉरी पंद्रह चौका साठ। और देखो ये क्या है, ये ए की एफिशिएंसी आ गई, ये बी की एफिशिएंसी आ गई, ये सी की। पूछा क्या है हमें, पूछा है एक साथ मिलकर काम करें, मिलकर, तो हमें इनकी मिलकर के एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। सबको जोड़ लो, छः और पाँच ग्यारह, चार पंद्रह, पंद्रह क्या है, इन सबकी एफिशिएंसी है तीनों की, तो निकालेंगे A plus B plus C. Total work कितना है, एक सौ, ओ सॉरी साठ। टोटल वर्क कितना है साठ, एफिशिएंसी कितनी है तीनों की पंद्रह, भाग लगा देंगे पंद्रह चौका साठ, कितना आ जाएगा चार दिन। यही हमारा क्या होगा आंसर। इससे सरल तो कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। चलो देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए किसी कार्य को दो दिन में तथा बी तीन दिन में पूरा कर सकता है। कोई कार्य ए अकेला करे तो दो दिन में समाप्त कर देगा और बी अकेला करे तो तीन दिन में समाप्त कर देगा। सी की सहायता से उन्होंने मिलकर एक दिन में पूरा कर लिया। किसकी सहायता से? सी की सहायता से मिल करके। सी आया साथ में और ए और बी दोनों आए, सी की सहायता ली और मिल करके एक दिन में पूरा कर लिया। कितने दिन में कर लिया? एक दिन में पूरा कर लिया। तो बताइए सी अकेला काम कितने दिन में समाप्त करेगा? सी अकेले का पूछा है कि सी अकेला कितने दिन में समाप्त कर लेगा। तो देखिए कैसे होगा।
ए दो दिन में, बी तीन दिन में और ए प्लस बी और साथ में कौन आया है? सी। तब ये कितने दिन में समाप्त हो रहा है? तब हो रहा है एक दिन में। कितने में? एक दिन में। ये लगा है सी की सहायता से मिलकर उन्होंने एक दिन में समाप्त किया है। तो देखो एलसीएम लेंगे, एलसीएम बड़ी वाली संख्या का मल्टीपल देखो, तीन दूनी छः, तो छः देखो दो का भी मल्टीपल है एक का भी है, तो देखो दो तिया छः, तीन दूनी छः, एक से ये छः बार। ये ए की एफिशिएंसी है, ये बी की है और ये ए बी सी तीनों की एफिशिएंसी है। अब देखो एफिशिएंसी निकाल ली, पूछा क्या है? ए अकेला, क्या पूछा है? ए अकेला, ओ सॉरी सी अकेला पूछा है, सी अकेला। तो सी अकेला, अब हमें सी की एफिशिएंसी तो पता हो, सी अकेले की, सी अकेले की एफिशिएंसी तो देखो कैसे निकालेंगे। हमें सी अकेले की एफिशिएंसी नहीं पता, हमें ए और बी दोनों की तो पता है। ए और बी दोनों की एफिशिएंसी कितनी है? पाँच। कितनी है? पाँच। ए और बी की, ए की तीन है, बी की दो है, दोनों की एफिशिएंसी पाँच। ए और बी की एफिशिएंसी पाँच हो गई। ए बी सी तीनों की एफिशिएंसी छः, तीनों की कितनी क्षमता? छः, और ए और बी दोनों की पाँच, तो बची कितना? एक बच्चा, वो कितनी है, किसकी है? सी की। देखो ए और बी की पाँच, सी की एक, हो गई ना छः। अब हमें जब सी की एफिशिएंसी पता कर चल गई तो हम इसका टाइम निकाल सकते हैं। तो सी अकेला टोटल वर्क छः है, एफिशिएंसी एक, कितना हुआ? छः दिन। ओके, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बी और सी एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, सी और ए उसे आठ दिन में कर सकते हैं और तीनों मिलकर उसे छः दिन में कर सकते हैं। तो बताइए ए और बी मिलकर उसे कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। देखिए कैसे होगा ये।
बी प्लस सी कितने दिन में? बारह दिन में, बारह दिन। सी और ए उसे आठ दिन, सी और ए आठ दिन। तीनों मिलकर, तीनों कौन? ए बी और सी, तो ए बी और सी तीनों मिलकर कितने दिन में? छः दिन में। पूछा है ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो चलो देखते हैं। एलसीएम लो, कितना? बारह का मल्टीपल देखेंगे, बारह दूनी चौबीस, चौबीस देखो आठ का भी मल्टीपल है और छः का भी मल्टीपल है, तो देखो बारह दूनी चौबीस, आठ दिया चौबीस और छः चौक चौबीस। देखो ये किसकी एफिशिएंसी आ गई? बी और सी की, ये सी और ए की, ये किसकी है? ये ए बी सी तीनों की है। अब देखो हमें ए और बी मिलकर के पूछा है, तो हमें ए की एफिशिएंसी पता हो और बी की। अब ए और बी की घट्टी तो कहीं पता नहीं है, यहाँ पर ए और बी है तो साथ में सी भी है, हम पता नहीं, नहीं कर सकते। तो देखो कैसे निकालेंगे हम एफिशिएंसी, तो हमें बी और सी की तो पता है, बी और सी की एफिशिएंसी कितनी है? दो। तो यहाँ से पता चला हमें बी और सी की एफिशिएंसी दोनों की कितनी है? दो। तो ए की कितनी रह गई? ए बी सी तीनों की चार है, ए बी और सी तीनों की चार है, तो तीनों की चार है और बी और सी दो की, दोनों की दो है, तो ए की कितनी बची? ए की दो बचेगी, ए की एफिशिएंसी कितनी बची? दो। अब यहाँ पर देखो जब ए की एफिशिएंसी दो है, ए की एफिशिएंसी दो और सी और ए दोनों की एफिशिएंसी तीन है, सी और ए दोनों की कितनी है? तीन, ए की एफिशिएंसी दो है तो सी की कितनी बची? सी की एफिशिएंसी एक होगी, सी की कितनी होगी? एक। अब देखो यहाँ से सी की एफिशिएंसी एक है, पता है, यहाँ से पता चल गई हमें। जब सी की एक है तो बी और सी दोनों की दो है, तो बी की कितनी बची? बी की एक बचेगी, क्योंकि सी की एक है और दोनों की दो है तो बी की भी कितनी होगी? एक ही होगी, तभी तो दो हो पाएगी। चलो अब देखो पूछा क्या गया था, ए और बी मिलकर। अब हमें ए की एफिशिएंसी भी पता चल गई और बी की भी। ए की एफिशिएंसी अब मिलकर पूछा है हमें ए प्लस बी दोनों को मिलाकर, ए की एफिशिएंसी कितनी है? दो है, बी की एफिशिएंसी एक है, दोनों को मिलाकर कितना हुआ?
तीन हो गई दोनों की। तो देखो टोटल वर्क कितना है? चौबीस। दोनों की एफिशिएंसी कितनी है? तीन। टोटल वर्क कितना है? चौबीस। ए की एफिशिएंसी दो निकल के आई, बी की एक। टोटल वर्क कितना है? चौबीस। दोनों की एफिशिएंसी कितनी हुई? तीन। तीन से भाग लगा देंगे, कितना आ गया? आठ दिन। अगर ए और बी मिलकर करेंगे कितने दिन में करेंगे उसको? आठ दिन में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उम्मीद करूंगा आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।